हेलो फ्रेंड्स, तो शुरू करते हैं home rule league video part two को। Home rule league video part one में हम लोगों ने देखा कि इंडिया में दो होम रूल लीग्स बन चुकी थी। पहली थी लोकमान्य Tilak की होम रूल लीग और दूसरी थी Annie Besant की होम रूल लीग। Tilak की होम रूल लीग काम कर रही थी महाराष्ट्र, बेरार, सेंट्रल प्रोविंस और कर्नाटका में। तो बेसिकली Tilak ने इन एरियाज़ में कुल मिला के छः ब्रांचेस खोली। यहाँ पर इन सभी छः ब्रांचेज में क्या-क्या काम किया जाएगा, कौन-कौन सी एक्टिविटीज़ होंगी, ये पहले से ही डिसाइड कर दिया गया था। मतलब एक्टिविटीज़ यहाँ पर एकदम से प्रीडिफाइंड थी। इसके अलावा अगर हम Annie Besant की होम रूल लीग की बात करें तो इनकी होम रूल लीग काम कर रही थी पूरी इंडिया में, सिर्फ उन एरियाज़ को छोड़कर जहाँ पर Tilak की होम रूल थी। लेकिन Tilak की होम रूल लीग की तरह यहाँ पर सब कुछ पहले से प्रीडिफाइंड नहीं था। इनफैक्ट ब्रांचेस कितनी होंगी ये भी डिसाइड नहीं किया गया था। यहाँ पर कोई भी तीन मेंबर्स मिलकर अपनी एक होम रूल लीग की ब्रांच ओपन कर सकते थे और इसी के चलते Annie Besant की होम रूल लीग की दो सौ ब्रांचेस ओपन हो गई थी, जबकि Tilak की होम रूल लीग की सिर्फ छः ब्रांचेस खोली गई थी और ज़्यादा खोलने की परमिशन भी नहीं थी। अब आप सोच रहे होंगे कि ये लोग होम रूल लीग की ब्रांच खोलकर आखिर करते क्या थे, ये तो बता दो पहले। तो भाई ये लोग जो हैं वो आम लोगों के बीच जाके पॉलिटिकल डिस्कशन करते थे और देश की समस्याओं को बता के लोगों को सेल्फ गवर्नमेंट की मांग के लिए एजिटेट करते थे। बट ब्रांचेस इतनी ज़्यादा खुल गई कि कुछ लोगों ने तो टाइम पास में ही ब्रांच खोल ली थी। इन ब्रांचेस में कुछ काम हो नहीं रहा था और ऐसी ही कई सारी इनएक्टिव ब्रांचेस भी थी। अच्छा, आपको पता है बहुत सारे कांग्रेस के लोगों ने भी Annie Besant की होम रूल लीग ज्वाइन की थी, इंक्लूडिंग जवाहरलाल नेहरू। इन्होंने एक ब्रांच खोली थी इलाहाबाद में। इसके अलावा मोहम्मद अली जिन्ना जो है रूल लीग की बॉम्बे ब्रांच को हेड कर रहे थे। अब यहाँ पर एक क्वेश्चन आता है कि भाई दो होम रूल लीग की ज़रूरत क्या थी? क्या Annie Besant और लोकमान्य Tilak की आपस में बनती नहीं थी? क्या Annie Besant और लोकमान्य Tilak को ये आइडिया नहीं आया कि दोनों मिलाकर एक बड़ी होम रूल लीग बना दें? ओके, तो भैया बात यह है कि लोकमान्य Tilak और Annie Besant की आपस में कोई दिक्कत नहीं थी, इनमें आपस में कोई मनमुटाव नहीं था। लेकिन प्रॉब्लम ये थी कि Tilak के फॉलोअर्स जो थे वो Annie Besant को पसंद नहीं करते थे और Annie Besant के फॉलोअर्स Tilak को।
भाई ऐसा है कि रजाड़ी और सनेड़ा की दुश्मनी 500 साल पुरानी है और इस दुश्मनी की वजह से धंधा चौपट हो रहा है, खून खराबा हो रहा है।
तो इन दोनों के फॉलोअर्स में किसी भी तरह का कोई अननेसेसरी फ्रिक्शन हो, इससे अच्छा है इन दोनों ने जो है अपने अपने एरियाज बांट लिए थे।
मैं यहाँ, तू वहाँ।
अच्छा, अगर Tilak की होम रूल लीग की बात करें तो यहाँ पर Tilak ने अपने होम रूल लीग के ऑब्जेक्टिव्स में दो डिमांड ऐड कर दी थी।
अच्छी विद्या चाहिए अच्छा खासा माल देना। से नहीं बनते कुदरत से हम खास क्यों? तेरी पीढ़ी का सोच वो कैसे लेंगे सांस क्यों?
पहली डिमांड ये थी कि इंडियन स्टेट्स को भाषा के आधार पर बनाओ, मतलब एक स्टेट हो जहाँ पे सिर्फ मराठी रहें, दूसरा हो जहाँ पे सिर्फ बंगाली बंधु रहें, पंजाबी बोलने वालों के लिए एक अलग स्टेट हो, हिंदी भाषियों के लिए कुछ अलग स्टेट हो, एटसेट्रा एटसेट्रा। और दूसरी डिमांड थी इंडियन नेटिव्स की एजुकेशन से रिलेटेड। Tilak का कहना था कि यार भारतीय बच्चों को उन्हीं की भाषा में पढ़ाया जाना चाहिए। ये कहते थे कि यार जर्मनी के बच्चे जर्मन में पढ़ते हैं, फ्रांस के बच्चे फ्रेंच में पढ़ते हैं, तो हिंदुस्तान के बच्चे हिंदी में क्यों ना पढ़ें, उनको अंग्रेजी में क्यों पढ़ाया जाता है। बात तो इनकी पते की थी, क्योंकि बच्चों का भी क्या स्कूल जाने का मन करता होगा जब उन्हें हिंदी की जगह इंग्लिश में पढ़ाते थे। पर अंग्रेज़ों ने कहा कि यार देखो ये बहुत दिमाग चला रहा है, शो कॉज नोटिस भेजो इसको। तो यहाँ पर 1916 जुलाई में ब्रिटिश गवर्नमेंट ने इनको एक शो कॉज नोटिस भेजा कि यार तुम्हारी हरकतें कुछ ठीक नहीं लग रही हैं, बताओ तुम्हें क्यों ना फिर से जेल में डाल दिया जाए।
धारा तीन सौ सात क्या सब कुछ मैं झेल लूंगा तेरे लिए। भाई तू सिर्फ बोल इनको पेल दूंगा तेरे लिए। बेस बहुत स्ट्रॉन्ग बना जैसे मैच मिला दो इनको बना इनका सैंडमैन गली गैंग।
तो 3-4 महीने ये केस चला, जैसे तैसे ये इस केस से बरी हुए नवंबर 1916 में।
देखो वकील साहब, माथुर साहब एकदम ठीक बोल रहे हैं। आपको क्या चाहिए? इन्वेस्टिगेशन चाहिए ना? तो भाई ये रही रिपोर्ट। अब या तो इसे मान लो या फिर कोई नया एविडेंस लेके आओ। तो फिर खड़े खड़े यहाँ सनी देओल क्यों बन रहे हो भाई? जाओ अपना काम करो ना।
और ये केस तो इनको जीतना ही था भाई साहब। केस किसने लड़ा था ये जानते हैं आप? जिन्ना ने।
इस्लाम का झंडा लिए आया सर मैदान।
अब आता है 1916 का ऐतिहासिक कांग्रेस सेशन जो हुआ था लखनऊ में। ये सेशन लखनऊ पैक्ट के लिए फेमस है और ये एक जॉइंट सेशन था कांग्रेस और मुस्लिम लीग के बीच।
बाकी सब सपने होते हैं, अपने तो अपने।
इस सेशन में दोनों Home Rule Leagues को अपनी स्ट्रेंथ दिखाने का मौका दिया गया। ये मान लो कि कांग्रेस ने इन दोनों Home Rule League के बीच आईपीएल मैच करवा दिया। तो Tilak और Annie Besant दोनों जुट गए अब इस आईपीएल मैच को जीतने के लिए। Tilak ने पूरी एक ट्रेन बुक कर दी वेस्टर्न इंडिया से लखनऊ तक की। इस ट्रेन का नाम रखा गया कांग्रेस स्पेशल। और Annie Besant ने अपने लीग मेंबर्स को कहा कि सब के सब डेलीगेट्स बन के लखनऊ सेशन ज्वाइन कर लो। तो इस सेशन में हज़ारों की तादाद में Home Rule League से जुड़े हुए लोग कांग्रेस सेशन ज्वाइन करने के लिए पहुंच गए। तो क्या हुआ कि जब कांग्रेस सेशन ख़त्म हुआ तो उसी पंडाल में दोनों Home Rule League के मेंबर्स का एक जॉइंट सेशन हुआ। अराउंड 1000 मेंबर्स ने ये जॉइंट सेशन ज्वाइन किया था और स्टेज पर थे अपने दोनों लीडर्स बेसेंट और Tilak. इससे समझ में आ रहा था कि भाई Home Rule League की पॉपुलैरिटी काफ़ी बढ़ गई थी। तो ब्रिटिश गवर्नमेंट को लगा यार ये तो हद काट रहे हैं, तो इन्होंने बेसेंट और अरुंडेल दोनों को डिफेंस ऑफ इंडिया एक्ट के तहत उठाकर जेल में डाल दिया।
और चार्ज लगाया सेडिशन का, मतलब ब्रिटिश हुकूमत के खिलाफ साजिश करने का। Annie Besant की पॉपुलैरिटी उस समय इस कदर बढ़ी हुई थी, इतने पीक पर थी कि उनके अरेस्ट की खबर से पूरे देश में गुस्सा भड़क गया था। इससे कांग्रेस का नरम दल जो है यानी मॉडरेट्स, उन्होंने कहा कि यार यही मौका है, दिखा दो देश को कि हम में भी आग है। तो मॉडरेट्स के कई सारे बड़े लीडर्स जैसे मदन मोहन मालवीय, सुरेंद्र नाथ बनर्जी जैसे बड़े बड़े लीडर्स Home Rule League जाके ज्वाइन कर लेते हैं। उधर Tilak ने ऐलान कर दिया था कि अगर Annie Besant को छोड़ा नहीं गया तो वे पैसिव रेजिस्टेंस और सिविल डिसोबीडियंस का रास्ता अपना लेंगे। पैसिव रेजिस्टेंस और सिविल डिसोबीडियंस क्या होता है ये हम लोग डिटेल में समझेंगे सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट की वीडियो में। तो जब इंडिया में ये सब घमासान मचा हुआ था, वहीं ब्रिटेन के पार्लियामेंट में नए नवेले सेक्रेटरी ऑफ स्टेट मोंटागू ने अगस्त 1917 में एक ऐतिहासिक ऐलान कर दिया। इस डिक्लेरेशन को अगस्त डिक्लेरेशन भी कहा जाता है। इन्होंने कहा कि देखो यार, अब ब्रिटिश गवर्नमेंट जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा भारतीयों को ब्रिटिश इंडियन गवर्नमेंट में शामिल करने का प्लान कर रही है, ताकि आगे चल के इंडियंस जो हैं वो इंडिया में एक रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट बना सकें। अब आप पूछोगे कि यार रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट क्या होती है? तो भैया रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट वैसे तो मैंने डिटेल में इलेक्शन सिस्टम इन इंडिया वाली वीडियो में डिटेल में डिस्कस कर ली थी, लेकिन फिर भी यहाँ अगर एक लाइन में एक्सप्लेन करूँ तो रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट उसे कहते हैं जहाँ पर इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव्स जो होते हैं वो जब चाहें सरकार को गिरा सकें। तो आप सोच रहे होंगे कि यार यहाँ पे हमारी Annie Besant और Tilak साहब की Home Rule League का ऑब्जेक्टिव था सेल्फ गवर्नमेंट, और ये मोंटागू भाई साहब जो है ये खुद से ही रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट देने की बात कर रहे हैं। ऊपर से Annie Besant जेल में बंद है और जब उन्हें अरेस्ट किया गया था तो बहुत सारे मॉडरेट्स कांग्रेस लीडर्स ने Home Rule League ज्वाइन कर ली थी। और आपको तो पता ही है कि मॉडरेट्स जहाँ पहुँचते हैं वहाँ का माहौल तो पहले ही ठंडा हो जाता है। देखो सिचुएशन अब ये है कि मेन लीडर जो आपका है वो है जेल में और लीडरशिप आ गई है मॉडरेट्स के हाथों में, यानी कोई बड़े फैसलों की उम्मीद तो आप इनसे एक्सपेक्ट कर नहीं सकते। और उधर मोंटागू ने रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट की बात कह दी थी तो उससे तो ये पहले से ही खुश थे। सितंबर 1917 में Annie Besant जेल से रिहा हुई। अब ये मत सोचना कि इनका केस भी जिन्ना ने लड़ा था, ये तो इसलिए छूट गई क्योंकि मोंटागू के डिक्लेरेशन के बाद अब Home Rule League की डिमांड साजिश या सेडिशन की कैटेगरी से बाहर हो गया था। लेकिन Annie Besant अब फाइनली सितंबर 1917 में जेल से बाहर आई। तो इन बड़े मॉडरेट्स लीडर्स के रहते वो Home Rule League को इतनी तेज़ी से आगे बढ़ा नहीं पा रही थी। और इसके अलावा bal gangadhar tilak जो है वो सितंबर 1918 में लंदन चले गए वैलेंटाइन किरोल के अगेंस्ट एक केस लड़ने के लिए। एक्चुअली वैलेंटाइन किरोल जो है इसने एक बुक लिख दी थी जिसका नाम था द इंडियन अनरेस्ट, और इस बुक के कुछ कंटेंट पर Tilak को आपत्ति थी। तो साहब अब Annie Besant जो है वो डिसीजन लेने की हालत में है नहीं, और Tilak वैसे ही काफ़ी लंबे समय के लिए इंडिया छोड़कर लंदन चले गए हैं। ऊपर से मोंटागू डिक्लेरेशन ने मॉडरेट्स को पहले से ही खुश कर दिया था। इन सभी फैक्टर्स के चलते ये दोनों होम रूल लीग्स, जिन्हें हम all India home rule league के नाम से भी जानते हैं, धीरे धीरे फेड हो गई।
और फाइनली 1920 में कांग्रेस में ही मर्ज हो गई। देखो भाई, वैसे तो हिस्ट्री की वीडियो देखते हुए नींद आ जाती है, लेकिन आप अभी भी जगे हुए हो तो लाइक और शेयर कर देना। Bookstawa चैनल पर हिस्ट्री की बहुत सारे टॉपिक्स पर videos अवेलेबल हैं, आप उनको भी देख सकते हो। और ऐसी ही और videos को देखते रहने के लिए Bookstawa चैनल को सब्सक्राइब करना। फिर मिलेंगे एक नए टॉपिक के साथ। Thank you so much for watching Bookstawa.